सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Paytm Payment Bank में अपना एक zero balance saving bank account कैसे ओपन कर सकते हैं, इसके प्रोसेस के बारे में। दोस्तों, अगर आपका भी पेटीएम वॉलेट एक्टिवेट है और आप भी Paytm Payment Bank में अपना एक zero balance saving bank account open करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिएगा। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप Paytm Payment Bank में अपना एक zero balance saving account open कर सकते हैं, कैसे आप घर बैठे ही वीडियो केवाईसी कंप्लीट करके Paytm Payment Bank में अपना अकाउंट बना सकते हैं। दोस्तों, Paytm Payment Bank में जैसे ही आप अपना zero balance saving bank account open कर लेंगे, इंस्टेंट आपको account number, customer ID, IFSC code मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपको फ्री वर्चुअल एटीएम कार्ड तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में आप फिजिकल एटीएम कार्ड भी मंगवा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को बिना की देर की वही स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस वीडियो में Paytm Payment Bank account कैसे ओपन किया जाता है। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को कर दीजिए एक लाइक और चैनल पर नए हैं चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों, Paytm Payment Bank में अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप अपने पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे अपने मोबाइल में और मोबाइल नंबर से इसमें लॉगिन कर लेंगे। जैसे आप Paytm Payment Bank में लॉगिन कर लेंगे, आपके सामने पेटीएम ऐप का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार शो हो जाएगा। आपको बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए आपको डैशबोर्ड पे भी Paytm Payment Bank का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आपको ऊपर एक सर्च आइकन दिख रहा है, सॉरी यहाँ पे जो सर्च आइकन दिख रहा है आपको इस सर्च आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही सर्च आइकन खुलेगा यहाँ पे आपको टाइप कर देना है पेटीएम बैंक। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे पेटीएम बैंक टाइप करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको Paytm Payment Bank से रिलेटेड बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा, जैसे कि बैंक का ओपन सेविंग अकाउंट का। तो सिंपली आपको ओपन सेविंग अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओपन सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपको Paytm Payment Bank का कुछ हाईलाइट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पे बताया गया है कि Paytm Payment Bank का जो बैंक अकाउंट होता है, जो सेविंग अकाउंट होता है, ये बिल्कुल जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट होता है। इसमें आपको किसी भी तरह का बैलेंस मेंटेन नहीं करना होता है। साथ ही दोस्तों जैसे आप इस बैंक अकाउंट को ओपन करेंगे आपको 2.50% के हिसाब से इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा और साथ ही साथ आप यहाँ से फिक्स डिपॉजिट भी कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे बताया गया है unlimited free and instant bank to bank money transfer. आप unlimited free bank to bank money transfer कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फ्री डिजिटल डेबिट कार्ड आपको मिलेगा, जिसमें आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, साथ ही ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। वो यहाँ पे बताया गया है debit ATM card with Visa benefits, यानी आपको वीज़ा डेबिट कार्ड दिया जाएगा। अब सिंपली दोस्तों आपको इस बैंक अकाउंट को ओपन करने के लिए नीचे आपको ओपन योर सेविंग अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप simply open your saving account पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओपन योर सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको एक पासकोड सेटअप करना है। दोस्तों 4 डिजिट का पासकोड, जब आप Paytm Payment Bank में लॉगिन करेंगे या फिर ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको इस पासकोड की जरूरत होगी। अपना मनपसंद वो पासकोड आप यहाँ पे डालेंगे।
अब एक बार पासकोड को डालने के बाद आपको दोबारा कंफर्म करना होगा, तो पासकोड को डाल के आप दोबारा कंफर्म कर लेंगे। तो चलिए हम अपना पासकोड सेट कर लेते हैं। अब जैसे ही आप पासकोड क्रिएट कर लेंगे, अब दोस्तों आप अगले स्टेप में आ जाएंगे। अब यहाँ पे बताया गया है add a nominee for your bank account, यानी अब आपको अपने बैंक अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना है। तो दोस्तों आप अगर नॉमिनी अभी ऐड करना चाहते हैं तुरंत जस्ट अपने बैंक अकाउंट ओपनिंग के साथ साथ, तो आप फर्स्ट ऑप्शन को चूज़ करेंगे I want to add a nominee. और अगर आप बाद में नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं, अभी आपको नॉमिनी ऐड नहीं करना है, तो आप सेकंड ऑप्शन को चूज़ करेंगे I will do it later. इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दो चेकबॉक्स दिख रहा है, दोनों ही चेकबॉक्स पे आपको टिक मार्क लगा देना है। देन इसके बाद दोस्तों नीचे आपको प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है, आपको प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे बाद में नॉमिनी ऐड करेंगे, तो हम यहाँ पे I will do it later को सिलेक्ट किए हैं और दोनों ही चेकबॉक्स पे हम टिक मार्क लगा दिए हैं। देन इसके बाद हम प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। अब नॉमिनी डिक्लेयर करने के बाद जैसे ही प्रोसीड करेंगे, अब आपका अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस यहाँ पे दिखेगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस यहाँ पे दिख रहा है, साथ ही स्टेटस दिख रहा है। जैसा कि मेरा Paytm Payment Bank का जो पासकोड है वो मेरा सेट हो गया है। नॉमिनी डिटेल्स हम यहाँ पे अपडेट कर लिए हैं। अब यहाँ पे बताया गया है कंप्लीट योर केवाईसी। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो केवाईसी स्टेटस है वो बिल्कुल पेंडिंग है। अब आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा, तो केवाईसी आप घर बैठे ही कंप्लीट कर सकते हैं वीडियो कॉल के थ्रू। कैसे आपको केवाईसी कंप्लीट करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए सिंपली आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ हाईलाइट्स दिख जाएगा कि अगर आप पेटीएम का फुल केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे तो आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेगी वो यहाँ पे बताया गया है। मंथली पेमेंट लिमिट आपको दस हज़ार रुपये का मिलेगा, ये लिमिट आपके वॉलेट की होगी। इसके बाद बताया गया है सेंड मनी टू फ्रेंड्स, यानी आप अपने पेटीएम वॉलेट से भी किसी को पैसे भेज सकते हैं। ट्रांसफ़र मनी टू बैंक, आप अपने पेटीएम वॉलेट से भी पैसे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। Maintain balance up to one lakh, आप एक लाख रुपए तक का बैलेंस अपने वॉलेट में रख सकते हैं। इसके बाद आपका सेविंग अकाउंट भी ओपन हो जाएगा। तो सिंपल आपको नीचे अपग्रेड योर अकाउंट नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, आप अपग्रेड योर अकाउंट नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपग्रेड योर अकाउंट नाउ पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों आपको केवाईसी मेथड सेलेक्ट करना होगा कि आपको किस मेथड के थ्रू केवाईसी कंप्लीट करना है। फर्स्ट मेथड आपको वीडियो केवाईसी का मिलेगा, सेकंड मेथड आपको Aadhaar verification at your door step में का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद आपको Aadhaar verification at a nearby KYC point का आपको ऑप्शन मिलेगा। यानी आपको कुल मिला के यहाँ पे तीन मेथड मिल जाता है। तो दोस्तों केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, आप घर बैठे भी केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। इसी का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप घर बैठे ही केवाईसी कंप्लीट करना चाहते हैं, कहीं भी आपको भाग दौड़ नहीं करना है, तो आप सिंपली वीडियो केवाईसी ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने से पहले आपको इन तीन स्टेप को कंप्लीट करना है। आपको अपने पास ओरिजिनल आधार कार्ड और पैन कार्ड रेडी रखना है, एडिशनल आपको पेपर रखना है और एक पेन रखना है, और साथ ही साथ आपका वीडियो केवाईसी के थ्रू आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए सिंपली वीडियो केवाईसी ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे।
अब वीडियो केवाईसी ऑप्शन को जैसे ही सिलेक्ट करेंगे, आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे एंटर करना होगा। तो आप अपना आधार कार्ड का नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका नाम जो आधार कार्ड में सेम स्पेलिंग के साथ आप नीचे एंटर करेंगे।
में है।
इसके बाद आप टर्म और कंडीशन के चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आधार कार्ड नंबर और अपना फुल नेम फिल करके जैसे ही प्रोसीड करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छः अंक का ओटीपी जाएगा। आप उस ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद आप कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे। अब आधार ओटीपी फिलअप करके जैसे आप कंफर्म करेंगे, आपका कंप्लीट डिटेल ये आपके आधार कार्ड से ही डिटेक्ट कर लेगा। आपका फोटो यहाँ पे आ जाएगा जो आपके आधार कार्ड में है। आपका full name as per Aadhaar के हिसाब से यहाँ पे शो होगा। आपका डेट ऑफ बर्थ भी शो होगा और आपका जेंडर भी शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ डिटेल्स फिर से देने होंगे, जैसे कि यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है आपको। अगर आपका शादी हो गया है तो आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आपका शादी नहीं हुआ तो अनमेरिड सेलेक्ट करेंगे, या फिर आपको अदर का ऑप्शन मिलता है तो आप अदर ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना प्रोफेशन सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं प्रोफेशन में आपको ऑप्शन मिलता है सैलरीड का, सेल्फ एम्प्लॉयड का, रिटायर्ड का, प्रोफेशनल सेल्फ एम्प्लॉयड का, स्टूडेंट का, अनएम्प्लॉयड का और हाउस वाइफ का। तो जो भी आपका प्रोफेशन कैटेगरी है, जो भी आप काम करते हैं, आप अपने हिसाब से अपना प्रोफेशन टाइप सेलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों प्रोफेशन टाइप सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना एनुअल इनकम यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आपका सालाना आय कितनी है, तो आप वो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप अपना फादर नेम फिलअप करेंगे, फादर फर्स्ट नेम पहले फिलअप करेंगे, इसके बाद फादर लास्ट नेम फिलअप करेंगे। और फादर नेम फिलअप करने के बाद आपको अपना मदर नेम फिलअप करना है, तो मदर फर्स्ट नेम आप डालेंगे, मदर लास्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो आपके आधार कार्ड से ही यहाँ पे डिटेक्ट कर लेंगे।
इसका
इसके बाद यहाँ पे पूछा गया है my correspondence address is same as my permanent address. तो दोस्तों अगर आपका आधार कार्ड का एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों ही सेम है, जो फर्स्ट चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगा हुआ है आप इसी पे रहने दीजिएगा।
और आप तो
इसके बाद आपको डिक्लेरेशन के चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाना है। इसके बाद आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप अपना पर्सनल डिटेल फिलअप करके प्रोसीड करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपका केवाईसी का प्रोसेस कंप्लीट होने वाला है। आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए सारा चीज़ रेडी कर ली है, तो सिंपली आपको प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप प्रोसीड करेंगे, अब आपको कैमरा का परमिशन अलाउ करना है, तो आपको यहाँ पे अलाउ बटन दिख रहा है, आप अलाउ बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है click here to start your video KYC, आप सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप click here to start your video KYC पे क्लिक करेंगे, आपका वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगा और Paytm Payment Bank की जो भी एजेंट होंगे वो वीडियो कॉल के थ्रू आपका वीडियो केवाईसी करेंगे। वे आपसे आपका कुछ डिटेल्स पूछेंगे, जैसे कि आपका नाम, आपका एड्रेस, आपको अपना डॉक्यूमेंट ये दिखाना है, कैमरा के सामने आपको शो करना है, पैन कार्ड, आधार कार्ड, और आपको एक व्हाइट ब्लैंक पेपर पे सिग्नेचर करके भी उनको कैमरा के सामने दिखाना है। तो जैसे आप वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे, आपका केवाईसी सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा।
अब दोस्तों जैसे आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे आपको सबमिटेड का मैसेज मिल जाएगा। यहाँ पे बताया गया है video application has be submitted, यानी आपका जो वीडियो केवाईसी है वो बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पे बताया गया है कि 24 टू 48 आवर के अंदर आपका डॉक्यूमेंट डिटेल्स वेरीफाई कर लिया जाएगा और आपका Paytm payment bank एक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब दोस्तों केवाईसी कंप्लीट कर लेने के बाद आपको अपना Paytm Payment Bank का डिटेल्स देखने के लिए सिंपल आप अपने पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ पे आपको डैशबोर्ड पे ऑप्शन मिलेगा Paytm Payment Bank का, आप इस पर क्लिक करेंगे, अपना पासकोड डालेंगे तो आपको अपना पेटीएम बैंक का कंप्लीट डिटेल दिख जाएगा, आपका अकाउंट नंबर, आपका एफसी कोड, साथ ही आपका वर्चुअल एटीएम कार्ड भी। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना Paytm Payment Bank में अपना एक zero balance saving bank account open कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं अब आपको बता दूं, अभी दोस्तों Paytm Payment Bank में सभी यूजर का account open नहीं हो रहा है। अभी दोस्तों सिर्फ ओल्ड यूजर का ही Paytm Payment Bank में account open हो रहा है। यानी अगर आपका पहले से पेटीएम वॉलेट एक्टिवेट है तो ही अभी आप वीडियो केवाईसी कंप्लीट करके अपना Paytm Payment Bank में account open कर सकते हैं। और अगर आपका पेटीएम वॉलेट पहले से एक्टिवेट नहीं है और आप एक नए यूजर है तो अभी आप Paytm Payment Bank में account open नहीं कर पाएंगे। तो जो भी यहाँ पे Paytm Payment Bank का अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस है वो मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताया है। अगर आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे comment कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।